नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका the HFF Adda में। मैं हूं विवेक तिवारी। मुझे माफ कर देना, हो सके तो एक रिक्वेस्ट है, प्लीज इतनी नफरत मत करो। ऐसी ही कई सारी बातें हैं जो अहमदाबाद की आयशा ने लिखी है। वही आयशा जिसने पिछले दिनों अहमदाबाद की साबरमती नदी में कूदकर खुदकुशी कर ली थी और आत्महत्या करने से पहले एक वीडियो भी बनाया था जिसमें वो हंसते हंसते दुनिया को अलविदा कह गईं। और अब आयशा का एक और लेटर सामने आया है जो उसने अपने पति आरिफ के लिए लिखा था, लेकिन उसे भेजा नहीं था, जिसका खुलासा करते हुए आयशा के पिता ने बताया है। आयशा के पिता और वकील जफर खान ने अहमदाबाद मिरर से बात करते हुए कहा कि पुलिस ने परिवार को किसी तरह का लेटर ढूंढने के लिए कहा था जो आयशा ने लिखा हो, और यह लेटर एक किताब के बीच में रखा हुआ था जिसमें उसके पति का नाम था, जिसे पुलिस को सौंप दिया गया है। तो चलिए अब आपको बताते हैं कि आयशा ने इस लेटर में क्या लिखा था। आयशा ने लेटर की शुरुआत करते हुए लिखा था, माय लव आरू, जिससे साफ जाहिर होता है कि आयशा अपने पति आरिफ से बहुत प्यार करती थी और उसे वो प्यार से आरू बुलाती थी। यहां आपको यह भी बता दें कि आयशा ने पत्र में एक और शख्स आसिफ का जिक्र किया है जिसमें उसे बेस्ट फ्रेंड और बेस्ट भाई बोला गया है। आयशा ने लिखा कि आरिफ अपनी हरकतों पर पर्दा डालने के लिए अक्सर उसका नाम यानी कि आसिफ के नाम से जोड़ता था। आयशा ने पत्र में आगे लिखा कि अगर आरिफ सिर्फ एक बार उससे प्यार से बात कर लेता तो सारा कंफ्यूजन दूर हो जाता, लेकिन आरिफ के पास उसके लिए वक्त नहीं था। लेटर से पता चलता है कि आरिफ अक्सर खुद में व्यस्त था और आयशा की बातें सुनना उसे समय की बर्बादी लगती थी। आयशा को लगता था कि आरिफ उससे उब चुका है क्योंकि वह उसके बारे में गलत सोच रखता है। आयशा आगे लिखती है, आरू नाराज हूं तुमसे, बहुत नाराज हूं, धोखा दिया तुमने मुझे, इतना सब कुछ होने के बाद भी मैं फिर भी तुमसे प्यार करती हूँ, बहुत करती हूँ, मैं तुम्हारे अलावा किसी और की नहीं हो सकती। तो मैंने सोच लिया है कि अब मैं यहाँ से चली जाऊँ, यहाँ न मेरे कुरान की इज्जत है न मेरे ईमान की। आयशा ने पत्र में आगे लिखा कि वह चार दिन तक बिना खाए पिए अकेले कमरे में बंद रही, लेकिन आरिफ उसे देखने तक नहीं आया और जब आया भी तो उसकी पिटाई कर दी। इसके अलावा आयशा ने लिखा कि आरिफ उसे इग्नोर करता था, चोट पहुंचाता था, अपमान करता था, लेकिन भूल जाता था कि उसका भी पत्नी के रूप में उस पर कोई हक है। आयशा ने लेटर के आखिर में लिखा, मैंने कभी धोखा नहीं दिया है, हंसती खेलती दो जिंदगियां बर्बाद हो गई है, मैं गलत नहीं थी, गलत आपका स्वभाव था। एक बात कहूं, आज भी तुम्हारी आंखों पर फिदा हूं, क्यों ये मैं आपको अगले जन्म में बताऊंगी। लव यू, आपकी पत्नी आयशा। तो ये वो दर्द भरा लेटर था जो आयशा ने अपने पति आरिफ के लिए लिखा था, लेकिन आयशा ने लेटर आरिफ को नहीं भेजा। बताते चले कि शनिवार को आरिफ की पुलिस रिमांड खत्म हो गई है, अब उसे न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया है। खैर आगे क्या होगा ये तो वक्त ही बताएगा। बाकी आपका जो भी कहना है आयशा को लेकर के, उसके इस लेटर को लेकर के कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। धन्यवाद।